नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel full preparation adda में। दोस्तों आज हम प्रैक्टिस सेट का वीडियो लेके आए हैं। दोस्तों इसमें आपको करंट अफेयर्स, साइंस और जीके क्वेश्चंस इंक्लूड है। दोस्तों इसमें 20 क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और ये तीन टॉपिक हर एक एग्जाम में कॉमन होता है। चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना करते हो, उसमें साइंस, करंट अफेयर्स और जीके क्वेश्चन ज़रूर होते हैं। तो दोस्तों हमने एक छोटी सी कोशिश की है कि आपके सारे एग्जाम्स की जो आप तैयारी करते हो, आपको एक प्लेटफॉर्म पर थोड़ा सा अपने सहयोग से दोस्तों एक प्रैक्टिस सेट आपके लिए प्रोवाइड करने की कोशिश करी है जो आपके एग्जाम में हेल्प करेगी। दोस्तों आप किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना करते, आपने कोचिंग भी ली होगी, आपने किसी से भी जो सक्सेस हुए उनसे पूछा होगा दोस्तों, वो कहते हैं कि प्रैक्टिस सेट बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना करते हो, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बनाने के लिए आपको सारे उसमें सजेस्ट करते हैं दोस्तों। तो यही मैं हमने एक थोड़ी सी कोशिश करी है दोस्तों कि आपको प्रैक्टिस सेट इंक्लूड किया जाए इस यूट्यूब के चैनल में और आपकी प्रैक्टिस को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि ये तीन टॉपिक ऐसे हैं जो हर एक एग्जाम में कॉमन होते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगेगा। दोस्तों आप पूरा वीडियो देखेंगे, एक बार आप पूरा वीडियो देख लें तो आपको अच्छा लगे, नए हैं चैनल पे तब आप सब्सक्राइब करें अगर आपको अच्छा लगे दोस्तों, और जो चैनल पे सब्सक्राइब कर रखा है वो दोस्तों वीडियो लाइक कर ले, दोस्तों में शेयर कर ले। चलिए दोस्तों फिर शुरू करते हैं इसका वीडियो। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, प्रकाश किरण के रंगीन घटक के बैंड को इसका डैश कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? आपको ऑप्शन से ए फ्रिक्वेंसी, ऑप्शन बी है बैंडविड्थ, ऑप्शन सी है वेवलेंथ, ऑप्शन डी है स्पेक्ट्रम। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी कि स्पेक्ट्रम। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में भोरमदेव मंदिर स्थित है? आपके ऑप्शन है A Chhattisgarh, option B Delhi, option C Assam और ऑप्शन डी गोवा। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि छत्तीसगढ़। और दोस्तों ये भोरमदेव मंदिर जो है ये भगवान शिव का मंदिर है, ठीक है दोस्तों, और ये छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। अगला है दोस्तों, औदतपुरी विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है दोस्तों? तो आपके ऑप्शन है A Paschim Bengal, option B New Delhi, option C Punjab और ऑप्शन डी बिहार। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि बिहार। दोस्तों ये 8वीं शताब्दी में बनी थी दोस्तों, और दोस्तों इसको पाल वंश के राजा गोपाल ने बनवाया था, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे पाल वंश के शासक गोपाल ने बनवाया था। अगला है दोस्तों, जापान की राजधानी क्या है? तो दोस्तों आपके ऑप्शन है A Beijing, option B Cairo, option C Tokyo और ऑप्शन डी रेवान। दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है कि देश की राजधानी और उसकी मुद्राएं भी एग्जाम में बहुत बार पूछे गए। आपने एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो आपको पता ही होगा दोस्तों। तो हमने छोटी सी कोशिश करी है कि आपको हर एक एग्जाम की प्रिपरेशन को ध्यान में रखते हुए कॉमन टॉपिक को लेकर दोस्तों एक प्रैक्टिस सेट बनाया है जो हर एक एग्जाम में आपकी हेल्प करने वाले हैं। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी टोक्यो। अगला है दोस्तों, डी वाई पाटिल स्टेडियम कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन है A Mumbai, option B Chennai, option C Panaji और ऑप्शन डी शिलोंग। दोस्तों इसका सही आंसर है डी वाई पाटिल जो स्टेडियम है दोस्तों ये मुंबई में स्थित है। और दोस्तों ये, ये कॉमन एक स्टेडियम से फुटबॉल और क्रिकेट दोनों होते हैं, ठीक है दोस्तों।
अगला है दोस्तों, मकड़ी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए कृषि विज्ञान, ऑप्शन बी प्राणी आचार विज्ञान, ऑप्शन सी पुष्प विज्ञान और ऑप्शन डी मरकट विज्ञान। दोस्तों मकड़ी के अध्ययन को दोस्तों मरकट विज्ञान यानी कि आर्कनोलॉजी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। अगला है दोस्तों, यूनाइटेड किंगडम, ग्रेट ब्रिटेन और उत्तरी आयरलैंड की मुद्रा का क्या नाम है? आपके ऑप्शन है A dinar, option B dollar, option C ringgit, option D pound sterling. दोस्तों इसका सही आंसर आंसर यानी कि यूनाइटेड किंगडम में दोस्तों ऑप्शन नंबर डी पौंड इस्तेमाल होता है। दोस्तों आप लोग जरूर बताया करें कि आपके बीस में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं और आपको वीडियो कैसा लग रहा है। आपके वैल्यूएबल कमेंट, आपके फीडबैक, आपके सजेशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। प्लीज़ अपने सजेशंस कमेंट बॉक्स में जरूर ड्रॉप करा करें। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, रेती से बने स्थानों समुद्र के भीतर जमीन की पट्टी से हम स्टैंड बार एंड स्पिट्स के नाम से जानते हैं द्वारा समुद्र से अलग हुए क्षारीय पानी की झील को क्या कहते हैं? दोस्तों आपके ऑप्शन है ए विवर्तनिक, ऑप्शन बी वर्षा, option C lagoon, option D glacier. दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि लगून। अगला है दोस्तों, कुत्ते में गुणसूत्र की कितनी संख्या होती है? दोस्तों आपके ऑप्शन है ए तेईस जोड़ी, ऑप्शन बी बारह जोड़ी, ऑप्शन सी है बत्तीस जोड़ी और ऑप्शन डी है उनतालीस यानी कि थर्टी नाइन जोड़ी। दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि थर्टी नाइन जोड़ी। दोस्तों थर्टी नाइन जोड़ी अगर टोटल संख्या पूछिए इसको डबल कर दे दोस्तों यानी कि सेवेंटी एट गुणसूत्र होते हैं और पेयर में दोस्तों उसका आधा थर्टी नाइन। अगला है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस ग्रह को युद्ध का रोमन देवता कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए पृथ्वी, option B Pluto, option C शुक्र और ऑप्शन डी मंगल। दोस्तों अधिकतर जो भी ग्रह हैं उसको रोमन देवताओं के नाम पे ही रखा गया है इंग्लिश में। तो दोस्तों ये पूछ रहा है कि किस युद्ध के देवता के ऊपर नाम है दोस्तों, तो आपके ऑप्शन से ए आपका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी कि मंगल मार्स। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। अगला है दोस्तों, संविधान सभा की ऑर्डर ऑफ बिजनेस समिति के अध्यक्ष कौन थे? आपके ऑप्शन है सरदार वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन बी है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ऑप्शन सी है के एम मुंशी, ऑप्शन डी है पंडित जवाहरलाल नेहरू। दोस्तों इसका सही answer option number D K M Munshi. अगला है दोस्तों, रूपकुंड झील किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन से ए केरल, ऑप्शन बी है अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन सी है असम और ऑप्शन डी है उत्तराखंड। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि उत्तराखंड।
अगला दोस्तों तेरहवा है, खेल कूद में आईटीटीएफ का पूर्ण रूप क्या है, यानी कि इसका फुल फॉर्म क्या है। आपके ऑप्शन है दोस्तों international table tennis federation, option B है इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन और ऑप्शन सी है इंटरनेशनल टीम हैंडबॉल फेडरेशन और डी है दोस्तों इंटरनेशनल टेक बॉल फेडरेशन। दोस्तों आईटीटीएफ का फुल फॉर्म यानी कि इसका मतलब प्रारूप क्या है दोस्तों, तो इसका आंसर है option number A international table tennis federation. अगला है दोस्तों यानी कि चौदहवा है, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा बाघ अभ्यारण्य स्थित है। आपके ऑप्शन है ए पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन बी बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन सी है मानस राष्ट्रीय उद्यान और ऑप्शन डी है दोस्तों नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। दोस्तों इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, जो बाघों के अभ्यारण्य के लिए फेमस है। ठीक है दोस्तों, अगला है दोस्तों पृथ्वी का बड़ा तटस्थ उपग्रह कौन सा है। आपके ऑप्शन है A Charon, option B Phobos, option C Deimos, option D है चंद्र। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि चंद्र। दोस्तों चंद्रमा जो है वो पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों तो ऑप्शन नंबर डी चंद्रमा। चलते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के बॉलिंग कोच वर्तमान में कौन है। आपके ऑप्शन है A Javagal Srinath, option B Venkateshwar Prasad, option C है भारत अरुण, ऑप्शन डी है रमेश पवार। दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि भारत अरुण। दोस्तों सत्रहवां है दिबांग दिहांग दिबांग जैव मंडल कहाँ स्थित है। आपके ऑप्शन है Odisha, option B Rajasthan, option C Andhra Pradesh, option D है अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों अगला क्वेश्चन है आठवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या है। आपके ऑप्शन है उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे तक, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ अंठानवे तक, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ नब्बे से उन्नीस सौ पंचानवे तक। दोस्तों इसका सही आंसर है यानी कि ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ अंठानवे तक। दोस्तों उद्योग के आधुनिकीकरण की प्रक्रिया आठवीं पंचवर्षीय योजना का दोस्तों मुख्य इनका प्रारूप था कि इनको अर्थव्यवस्था को, इकोनॉमी को आगे बढ़ाने के लिए अपने जो भी उद्योग की क्षेत्र को विकास करना था, ये आठवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य एक आकर्षण का केंद्र था और इनकी एक योजना थी।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? दोस्तों आपके ऑप्शन है ए उन्नीस सौ उनहत्तर में, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ इक्यानवे में, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ तिरासी में और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ इकहत्तर में। दोस्तों इसका सही आंसर है यानी कि मात्रों की जो पद्धति लागू की गई थी, ऐसा यूनिट जो भी यूनिट थी वो लागू की गई थी दोस्तों, वो उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में की गई थी। ध्यान रखेंगे दोस्तों, कई बार एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ, आपने अगर एग्जाम में दिया होगा क्वेश्चंस आपने पढ़े होंगे तो आपके ध्यान में ज़रूर आएगा कि ये बहुत बार रिपीट हुए हैं और ये अभी भी हो रहे हैं। अगला है दोस्तों, कैंडेला किसका मात्रक है? आपके ऑप्शन है ए ज्योति फ्लक्स, ऑप्शन बी ज्योति तीव्रता, ऑप्शन सी ज्योति प्रभाव और ऑप्शन डी है ज्योति दाब। तो दोस्तों इसका सही आंसर है यानी कि ऑप्शन नंबर बी ज्योति तीव्रता। दोस्तों आप लोग ज़रूर बताएं कि आपके बीस में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं और दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में डालें कि आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट, किसी ऑप्शन में कोई डाउट, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर ड्रॉप करें और अपनी वैल्यूएबल जो भी आपकी कमेंट है, फीडबैक है, आप ज़रूर ड्रॉप किया करें। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो, जैसा अभी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर ड्रॉप करें। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल पे नए हैं और आपको चैनल अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, जय हिंद।